क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है अपने सामने, इसमें क्या दिया, Basir working hours per day was increased by 18% and his wages are wages per hour increased by 25%. If his daily income increased by 988 rupees then find his initial income. देखिए बसीर कार्य समय प्रतिदिन 18% बढ़ गया और उसका वेतन प्रति घंटे 25% तक बढ़ गया। अगर उसकी दैनिक आय में नौ सौ अठासी रुपये की वृद्धि हुई है तो फिर उसकी शुरुआती आय पता लगाएं। देखिए प्रश्न बिल्कुल आसान है। एक बसीर एक बंदा है, बसीर मान लेते हैं अपन, ठीक है, उसकी इनकम डिपेंड किस किस बात पे कर रही है, उसकी इनकम डिपेंड कर रही इस बात पे कि पहली बात तो वर्किंग आवर्स कितने घंटे काम कर रहा है, ठीक है, वर्किंग आवर्स पे डिपेंड कर रही है। दूसरी किस बात पे डिपेंड कर रही, दूसरी डिपेंड कर रही है वेजेस पर आवर, एक घंटे में उसको कितने रुपए मिल रहे हैं वेजेस पर आवर पे, वर्किंग आवर्स पे एक, एक दिन में कितने घंटे काम कर रहा है और एक घंटे में उसे कितने रुपए मिल रहे हैं, ठीक है। अब अपन बात करें यहाँ से कि उसका क्या हो गया, अठारह परसेंट क्या बढ़ गया, कार्य समय बढ़ गया, मतलब वर्किंग आवर्स अठारह परसेंट बढ़ गया। पहले अगर सौ घंटे काम कर रहा था तो अब वो कितने कर रहा है, एक सौ अठारह घंटे काम कर रहा है, ये बढ़ गया। और उसकी वेजेस की बात करें, वेजेस बढ़ गया पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे चार। यदि पहले चार घंटे काम कर रहा था तो अब पाँच घंटे काम करेगा, ठीक है। दोनों का मल्टीप्लाई होगा, दोनों का मल्टीप्लाई होगा। यहाँ से इसको काट लेते हैं, सबसे पहले तो यही कट जाएगा दो से, ये बचेगा पचास, ये बचेगा कितना फिफ्टी नाइन, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, ये पाँच से कट जाएगा, ये बार दस बार में, ठीक है। तो रेशो आ जाएगा अपना इनिशियल और फाइनल का, दस इंटू चार चालीस और ये बचेगा उनसठ, चालीस रेशो फिफ्टी नाइन, चालीस रेशो फिफ्टी नाइन क्या आ गया अपने पास, ये इनिशियल इनकम आ गई, ये क्या आ गई इनिशियल इनकम, और ये क्या आ गई फाइनल इनकम, ठीक है। इनिशियल और फाइनल इनकम के बीच में डिफरेंस कितने का है, उन्नीस यूनिट का, और इसी यूनिट उन्नीस यूनिट का मतलब दिया है अपन को नौ सौ अठासी रुपये। यहाँ देखें तो अपन उन्नीस यूनिट बढ़ गई और क्वेश्चन में बोल रखा है अपन से नौ सौ अठासी रुपये बढ़ गई, ठीक है। तो इसको काट लेते हैं, देखिए उन्नीस पंजे पंचानवे बचेगा कितना तीन, उन्नीस दूनी अड़तीस, एक यूनिट का मतलब क्या आ गया बावन रुपये। अगर एक यूनिट का मतलब बावन रुपये आ गया, उसकी इनिशियल इनकम कितनी है चालीस रुपये, उसकी इनिशियल इनकम है चालीस यूनिट, तो चार दूनी आठ और पाँच चौको बीस और एक जीरो, क्या आ जाएगी बीस अस्सी। बीस अस्सी कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, दो हज़ार अस्सी, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर, ठीक है।